नवश्कार दोस्तों मैं हो सचेन और आपका मेरी यूटीब चैनल पे बहुत बहुत सवगत है दोस्तों आज की वीडियो में हम जो पॉइम डिसक्स करने जा रहे हैं जिसका नाम है हंगर और इसे नाम देव दस्तल ने लिखा है नाम देव लक्षमन दसर जिनका जनम उनिस सो उन्चास में हुआ था और डेथ उनकी होगी थी 2014 में एक मराथी पूइट थे राइटर थे और दलिट एक्टिविस्ट से जो की महराष्टा इंडिया से थे और यह वस्वन फ़ाँडर दलिट पैंथर इन 1972 विच इस आ काइंड ऑफ सोशल मुमेंट और जो कह चाती थी कि जो हरायरकी है इंडियन सोसाइटी में कास्ट हरायरकी है जो उसको खतम करना चाती तो उसको डिस्ट्रोय करना चाती थी यह मुमेंट एक्टिव थी 1970s में और 1980s में जिस टाइम पे जो जो दलित वर्ड था जो दलित तम थी वो काफी पॉपरलाइज हुई थी इंडिया में उसके बाद धसल को जो है पदमशीरी से सनमानित किया था 1999 में अब देन ही वे जो अवर्ड़ एक लिए लाइफटाम चीवेंट आवर्ड फ्रॉम थी थी साहित्य अगैडमी इन 2004 जादा फेमस यूनो फोकस करती है यह पॉइम इसकी थीम जो है उसी के उनी के उपर उनी लोगों के अराउंड है जो कि इस तरीके की चीज से गुजरे हैं जिन्होंने यह सब सहा है और इस पॉइम को वही लोग समझ सकते हैं जिन लोगोंने इस पीड़ा को इस दलित होने की पीड़ा को या फिर लोग कास्ट होने की पीड़ा को समझा है अगर अपर कास्ट वालों से बोलेंगे तो फिर वो इन चीज को नहीं समझ सकते हैं कि उन्होंने उस चीज को सहा नहीं है ठीक है तो बहुत ही कमाल की पोईम है स्टांजा वा स्टांजा इस पोईम की एक्स तो यहां पर पूइट कह रहे हैं कि वो ना तो यह एक चीज कर सकते हैं ना कोई दूसरी चीज कर सकते हैं तो उनके लिए जी पर पूइट के लिए कविता आसान है किसी पूखे पेट के लिए और क्या जो मुजिक है जो संगीत है वो कही न कहीं जो भूख की आग है उसमें मर जाता है उसमें खत्म हो जाता है उस इंसान के लिए कभी मिजुजिक सुना ना मुजिक बनाना कितना मुश्किल passiert जो अपनी पल्स पर्वीड को मुझा पाउंट नहीं कर सकता दो भीटकी पल्स जिसने यह कभी ने सोचा मैं क्भीवी तो गाने कास से ब्डॉबhou कर जो सकते हैं कौन सुनते हैं लोग तो romantic चीजे सुनते हैं ना तो भूखवाले गाने सुने को कौन सुने गा और कौन इसको पैसा देगा ठीक है आगे बहुते हैंहां,Hungar a fruitless thing.Hungar को एक fruitless thing कहते हैं यहां पर गो ठीक है? Fruitless thing कैसे कहते हैं? कहते हैं However hard you work, the reward is still stones तो बोलते हैं आप जितनी मर्जी मेहनत कर लो आपको अपनी मेहनत का जो है वो फल पूरा नहीं मिलेगा और दलितों के साथ ऐसा ही होता था उनसे बहुत जादा काम करवाया जाता था लेकिन उन्हें जो फीस थी या उनकी जो मेहनत का फल था जा मेहनत की जो पैसे थे वो उ तो हम उसमें रहे नहीं सकते हैं, ठीक है? अब वो हंगर को माउस कहते हैं, cat कहते हैं, line कहते हैं और बोलते हैं, we are just mortals, हम तो mortals हैं हम कैसे इस game को खेल पाएंगे, इस game में तुमारा सामना कर पाएंगे जो कि तुमने हमारे सामने खड़ी कर दी है, है ना? तो हम, we are not capable of, you know, of playing with you, ठीक है? तो वो कहीं न कहीं ये चीज़ हंगर को कह रहे हैं, लेकिन कहीं न कहीं वो अपर कास्ट को भी ये बोल रहे हैं कि अपर कास्ट के सामने लड़ना हमारे लिए उतना possible नहीं है, ठीक है? So, the poet starts his poem with questions, he questioned that the poem or one's talent will dialed under the impact of fire of hunger तो बोलते हैं कि जो poem है या फिर कोई भी और natural talent है किसी बंदी में, अगर वो अपना पेटी नहीं भर पा रहा है तो फिर उसका जो talent है वो अंदर ही खतम हो जा रहा है, ठीक है? Now, he says that hunger is related to poetic reality and poet deals with it in a physical, mental and emotional life Okay, then the poet says that you may do hard work but you will not get the reward of this work, ठीक है? जितना मर्जी hard work कर लो आपको मैनत का फल नहीं मिलेगा उसका, उसका पैसा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है? Now, the poet conveys the reality that one's ability is died in the fire of discrimination and he cannot get the real position in his life तो वो बोलते हैं कि जो किसी भी ability है जैसे भी किसी का फैशन है वो खत्म हो जाता है, कहां पी जब कोई भेदवाव की आग में या फिर भू की आग में अगर किसी का पीटी अच्छे से नहीं बरा है, अगर किसी के साथ भेदवाव किया जा रहा है तो फिर वो अपने talent को अपनी ability को कैसे पहचान पाएगा ठीक है और उसकी जो real position है जो real position जो life में हासिल कर सकता था वो उसको कहीं नहीं मिल पाएगी Okay, then poet also says that the people of upper caste cannot survive without the lower caste people, they need their help for a lot of things और end में वो यह भी कहता है कि जो upper caste society के लोग है, upper caste के लोग है, वो lower caste से without survive ही नहीं कर पाते हैं Okay, बोलते हैं हमारे साथ कोई game मत खीरो और do not compelled us to make a revolt against you तो बोलते हैं हमें इतना भी compelled मत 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 कर को कि हम तुम ही लोगों के against revolt कर जाएं, ठीक है? Now, here he shows his harsh feeling which are full of anger तो वो अपनी harsh feeling जो हैं वो show करते हैं यहां पे जो की पूरे गुसे से भरी पड़ी है तो चलिए दोस्तों second stanza बढ़ते हैं Hunger a shrewd piece is growing everywhere This is the beginning of our new life sentence Hunger forgave us that we cannot cut the tree of time But even cut the sky will still be blue To which market can we carry dumb hurts तो वो बोलते हैं, hunger a shrewd piece जो है, एक जो shrewd kind of piece, clever kind of piece is growing everywhere हर जगा grow कर रही है, ठीक है? Now this is the beginning of our new life sentence यह कही न कहीं शुरुआत है, हमारे new life sentence की हमारी नहीं सजा की शुरुआत हो रही है Hunger forgave us that we cannot cut the tree of time Hunger, हमें माफ कर दो, क्योंकि हम जो समय का पहिया है, इसको कट नहीं कर पाते हैं कर सकते हैं, ठीक है? हमें सहना पड़ेगा, जो भी हमें ऐसा थो रहा है उसको कोई नहीं हमें सहना पड़ेगा, ठीक है? He says that to which market can we carry our dump hurts? अब जो हमारी dump hurts हैं, ठीक है? उन्हें हम किस market में जाके carry करें, किस market में लेके जाएं We are auctioned them, कहां पे हम उन्हें auction करें, ठीक है? Okay, कहां पे हम उन्हें auction करें Where day sweeps life, who will buy crushed hurts? Who will profit by the deal? तो जो crushed hurts हैं, जो टूटे हुए दिल हैं, इन्हें कौन खरीद देगा? है ना, इन्हें खरीद के कौन profit गारेगा तो चीज़े तो लोग profit वारी deal ही लेते हैं हमेशा से और अगर इसमें कोई profit ही नहीं है तो टूटे हुए दिल का तो कोई भी सानी नहीं नहीं होता तो टूटे हुए दिल को कौन करीद देगा तो फिर कहीं नहीं यह हमारे साथ गलत हो रहा है हंगर, tell us your game, your strategy, if we can muster guts enough, we will fight you to the finish हंगर, हम एपनी game के बारे में तो बताओ थोड़ा, थोड़ी से tragedy के बारे में तो बताओ हम इतनी, you know, इतनी guts हमारे अंदर ही कठी कर लें कि हम तुम्हारे साथ अंत तक लड़ें, अंत तक fight करें हमारे साथ Can't crawl and growl on our stomachs too long with you हम अपने पेट पेट के बल अभी बिल्कुल, you know, नहीं रग नहीं चल सकते है पेट के बल नहीं रेंग सकते है हम तुम्हारे साथ इतनी दूर तक ऐसे इसी position में नहीं चल सकते हैं How much can we wash the germ of hunger? How much wash the dust of years? तो मुझता है हम कैसे, जो germ है hunger का, उसको हम कैसे, you know, कैसे wash कर सकते हैं You know, germ means, jam you email. How much wash the dust of years? तो जो हमारे सालों से हमारे उपर, you know, dust पड़ी है गाम करने का नहीं से, उसको हम किस तरीके से साफ कर सकते हैं How much scorn to the very ends of scorn? हम कितना scorn सहें, कितना, you know, गिन सहें, कितनी गिन करते हैं लोग हमसे तो हम कब तक उसको सहें, कब उसका अंत होगा hunger if a bridge of iron will not join you to us, then let us fly free like unfettered words तो बोलते हैं, hunger कोई किया कोई ऐसा bridge नहीं है, जिससे कि हम तुमारे साथ जूड सके हैं, जिसकी मदद से अगर ऐसा नहीं है, तो हमें बताओ, तो हमें उडने दो, हमें उडने दो, किस तरह कि उडने दो? हमें free words की तरह उडने दो, कि जो जहां चाहें जा सके, hunger your land, the thorns upon your land, faster in the brain all night, till the brain itself freezes तो वो बोलते हैं, कि hunger तुमारे धरती है, जिस पर कांटो भरी धरती है, वो हमारे brain में लगातार पूरी राथ जो है, जो चुबती रहती है, ठीक है? hunger when a thing is taken from the fridge, is it still fresh? hunger जब किसी चीज़ को fridge से निकाल दिया जाता है, क्या वो उसके बाद भी fresh रहती है, उसके बाद भी वैसे ही रहती है, जैसे कि वो अंदर थी hunger your every blood drop is cold, your every blood drop is mute, hunger तुमारा जो हर खून की जो बूंद है, वो ठंडी पड़ चुगी है, तुमारे हर खून की जो बूंद है, वो विल्कुल शान्त है, मतलब चल नहीं रही है, वो एक्टम से still है वो, order let lightning course through the guts, order let life gets charged, hunger बूंद है, अब order करो, जो lightning course है, कही ने कहीं, जो guts बूंद को बहने दो, बूंद को बहने दो, our life let gets charged, हमारी life को चार्च करो, ताकि हम कुछ कर सकें अपने लिए, अपने लिए लड़ सकें, and then wounded seas and the long months of our demands, hunger say yes to our dreams, तो यो जो wounded seas या फिर the long months of our demands है, जो हम इतने दिनों से demand कर रहे हैं, इतने लंबे समय से demand करते हैं, वेलिंग कर रहे हैं, आपके आगे हैं, तो hunger say yes to our dreams, hunger हमारे जो सपने हैं, इनको finally, अब तो yes कर दो, don't snuff out the orphan huts upon the shore, ठीक है, जो orphan है, हम जैसे जो orphan है, उन्हें न्हें निकालके, उन्हे उनकी हट से निकालके, ऐसे, इनकी हट से निकालके, इसे, जो सीज हैं, उनकी शोर के उर मत, इनकी तो, you know, वेलिंग दो, we'll see later the gold threaded struggle between the snail of pain and the sea, now the poet here, demands from the upper caste that please do not, you know, please don't cut the wings of our dreams and do not behave like a snail of pain, he says that the brain of upper caste are freezes, freezes, okay, let us start the third stanza, hunger we have made our demand, let you need us, we will never grow, let us grow, the sun may briefly have forgotten dawn, the river may briefly have forgotten time, we wanted more from light than mere life, but light turned false, hunger, we will not allow a column of cloud to stand, indifferent to our door, how much more can we thank, pain the music in pain, if we have not made ourselves a tidy life, what right do we have to quarrel with the flowers, how much can we excite pain, how much can we burn, how much can we catch the fire that burns forever, if our words find no expression, in this stream of sun, we'll salute you like defeated soldiers, whoever said that every soldier in the army fights like a man, now here poet demands that, you know, keep us allowed to live our life freely without any discrimination, without any partiality, here poet also demands more from the sun, more light from the sun, because they do not get the light or the positive things in their life, also, poet also, you know, compares themselves with the defeated soldiers, and he also said that, whoever said that, whoever said that, every soldier in the army fights like a man, he says that, even they are defeated, but they never lose their heart, poet says, also, even dear person who leads us today among us, he says, that no disaster will break, but you want to lose, you want us to lose our heart, four stanza पढ़ते हैं, hunger there is not a single grain in our house today, hunger हमारे घर में एक दाना तक खाने को नहीं है हमारे घर में आज, ठीक है, not a single clever brain in our house today, कोई भी एक single clever brain भी नहीं है हमारे house में, मतलब कोई भी पढ़ा लिखा भी नहीं है, पढ़ा लिखा कैसे होगा, obviously, यहां भी खाने के लिए पैसा नहीं है, तो फिर clever brain कैसे पैदा होगा, brain काम ही कहाँ से करेगा, अगर पेटी नहीं बढ़ा होगा, तो, hunger, if one sings till the last light of the innermost being, will it turn off hunger light, hunger, अगर कोई अपनी, you know, innermost being तक, अगर आखरी सांस तक, अगर कोई गाना गाता रहे तुमारा, तो क्या तुमारी जो light है, वो ओफ हो जाएगी, hunger, if one takes care of you now, will it darken, hunger, अगर हम तुमारा ध्यान अब रखें, तो क्या तुम मिट जाओगी जी र तरह की मुश्किल को डट के सामना करते हैं, लेकिन, तुम हमारे रास्ते में आजाती हो, तुम हमारा वे रोख देती हो, hunger, if we cannot meet you, cannot impregnate you, our tribe will have to kill itself, hunger, we have all the aces, why talk of the songs of the half-sex jacks, here's our manhood before you now, let's see who wins this round, you or me. Now, here poet refers to hunger as a lady or a woman, he says that if we will not meet, then our tribe will lost their existence, so, बोलते हैं कि अगर हम में में नहीं कर पाएं, मिल नहीं पाएं, हम तुमें इंप्रेग्नेट नहीं कर पाएं, तो हमें हमारी tribe को कहीं नहीं कोद को खतम करना बड़ेगा, ठीक है, so, बोलते हैं कि हमारी जो मैंहीं होड़े हैं, वो उसे पढ़ते हैं, hunger का, five, which came first, seat or tree, यहां पे वो hunger से पूछते हैं कि पहले कोन आया था, beach आया था, या द्रक्त आया था, hunger you make things too difficult, hunger तुम चीजें बहुत मुश्किल कर देती हो, hunger just tell us but breed this monkey is, and if you can't then we will screw 17 generations of you, hunger you and your mother, तो यहां से पूछते हैं कि hunger यो इनसान है, जो monkey से बना हुआ है, वो अब किस breed का बन चुका है, हना किस तरीके का monkey है अगर तुम नहीं बता सकती, तो हम, you know, then we will screw 17 generations of you, hunger you and your mother, तो हम सक्रू कर देंगे तुमारी आने वाली 17 पुष्तों को ना, सक्रू कर देंगे, तुमारे और तुमारी मा की भी, ठीक है, in the end, poet asked a question from upper caste, which came first seed or tree, he says that the people of upper caste make things very difficult and makes them breed themselves, he also uses the harsh term, then we will screw 17th generation of you, hunger you and your mother, so here upper present poem finally ends, so guys, I hope कि आपको ये poem समझागी होगी, थोड़ा बेसिक आइडिया लगया होगा, फिर भी कोई ड़ा है, comment सक्के मैं पूछ सकते हैं, वीडियो अच्छी लगिए, तो लाक शे और comment कर देजगा, ने वीडियो देखे जल्दी आप वसामने हाजिर होगे, तब तक के लिए, thank you very much and have a great day